हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा बारहवीं के November माह के असाइनमेंट जो कि छत्तीस बोर्ड की तरफ से भेजे गए हैं और विषय है हमारा राजनीति विज्ञान। तो बच्चों पूरा सॉल्यूशन हम इस विषय का देखने वाले हैं। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य पुनर्गठन आयोग का काम क्या था, इसकी प्रमुख सिफारिशें क्या थी। तो बच्चों इसका आंसर हम देखते हैं। तो यहाँ पर देख सक-, सकते हैं आप कि केंद्र सरकार ने सन उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए एक आयोग बनाया। फजल अली की अध्यक्षता में गठित इस आयोग का कार्य राज्यों के सीमांकन के मामले पर कार्रवाई करना था। इसने अपनी रिपोर्ट में स्वीकार किया कि राज्यों के सीमाओं का निर्धारण वहां बोली जाने वाली भाषाओं के आधार पर होना चाहिए। तो देखो बच्चों यहाँ पर राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशें भी दी गई है। तो पूरा आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इस पूरे आंसर को अपनी कॉपी में नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि भारत विभाजन के कारणों को लिखिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हो भारत विभाजन के कारण हमारे यहाँ पर हेडिंग दी, दी है हमने। और क्या है कारण, एक तो सबसे पहले है ब्रिटिश शासकों की नीति। जैसा कि आप जानते हो कि ब्रिटिश शासकों ने फूट डालो और शासन करो की नीति को अपनाया था और उस आधार पर जो वैमनस्यता फैलाई उसके कारण जो है भारत का विभाजन हुआ। तो, तो ये फर्स्ट पॉइंट आप एक्सप्लेन कर दिया है हमने, इसको लिख लेना। उसके बाद नेक्स्ट जो है मुस्लिम लीग को प्रोत्साहन दिया गया, ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम लीग की बातों को माना गया अंग्रेजों के द्वारा और
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
कांग्रेस के नेताओं के द्वारा। तो ये बातें एक्सप्लेन की गई है यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट जो है जिन्ना की जीत। जैसे कि आप जानते हो बच्चों कि जिन्ना की जीत, जिन्ना एक बड़े भू-, भूभाग को भारत के को पाकिस्तान में मिल नामक एक अलग देश बनाना चाहता था, तो उसके बारे में यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन किया गया है। ये सभी भारत विभाजन के कारण है बच्चों। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आगे यही वही वाला पॉइंट थोड़ा अधूरा रह गया था जो कि यहाँ पर है। उसके बाद थर्ड वाला जो है हमारा फोर्थ, थर्ड वाला जो है कि सांप्रदायिक दंगे।
ये सारी सॉरी ये फोर्थ वाला पॉइंट है और ये फिफ्थ वाला पॉइंट है। तो सांप्रदायिक दंगे, तो इसमें सांप्रदायिक दंगे हुए थे और उनसे बचने के लिए जो है भारत का विभाजन किया गया। उसके बाद जो है फोर्थ फिफ्थ वाला जो है, ये फिफ्थ वाला है, तो भारत को शक्तिशाली बनाने की इच्छा, तो कांग्रेस नेताओं की इच्छा थी कि भारत को शक्तिशाली बनाएंगे, है ना। तो यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया गया है हम हमारे द्वारा, आप इसको कैप्चर करके लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो बच्चों जैसा कि देख सकते हो नेक्स्ट जो थर्ड क्वेश्चन है, योजना आयोग के चार कार्य लिखिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो योजना आयोग के चार कार्य आपके सामने लिखे हुए हैं। तो आप देख सकते हो कि देश के भौतिक, अभौतिक, पूंजीगत एवं मानवीय संसाधनों का अनुमान लगाना। उसके बाद यहाँ पर राष्ट्रीय संसाधनों का अधिकतम संभव विदोहन एवं प्रयोग के लिए रणनीति बनाना। उसका थर्ड वाला जो है प्राथमिकताओं का निर्धारण करना और इन प्राथमिकताओं के आधार पर योजना के उद्देश्य निर्धारित करके संसाधनों का आवंटन करना। उसके बाद जो है योजना के सफल संचालन के लिए संभावित अवरोधों को दूर करने के लिए उपाय सरकार को बताना। योजना अवधि में विभिन्न चरणों पर योजना प्रगति का मूल्यांकन करना, समय समय पर केंद्रीय और राज्य सरकारों को आवश्यकता पड़ने पर परामर्श देना। तो ये बच्चों हो गया है आपका जो थर्ड क्वेश्चन है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्वजनिक क्षेत्र की असफलता के कारण, तो बच्चों वो आपको खुद ही करना है। आप अभी हमें वो मिला नहीं है, यदि मिलेगा तो हम उसको कमेंट बॉक्स में आपका पूरा आंसर हम दे देंगे। Thanks for watching this video.